हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। RASHTRIYA MILITARY SCHOOL से टीचरों की रिक्रूटमेंट आई है और ये परमानेंट वैकेंसी होती है, सी टेट की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने इतनी बातें सुनने के बाद आपको लगता है कि आप इसके लिए एलिजिबल हो तो पूरी वीडियो आप इसे देख सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे ही लिए चलता हूँ। ये आपको ऑफिशियल वेबसाइट दिख रहा होगा, आप खुद से जो है इस वेबसाइट पे भी आ सकते हो। आपको जो पीडीएफ है वो टेलीग्राम चैनल पे अवेलेबल करा दिया जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल का, जाकर ज्वाइन कर सकते हो आप। और ये स्कूल की अलग-अलग हिस्से की फ़ोटोग्राफ आपको यहाँ पे दिख रही होगी। तो चलिए नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं और जैसे केंद्रीय विद्यालय संगठन है, नवोदय विद्यालय संगठन है और भी अलग-अलग स्कूल है, जैसे कि एटॉमिक एनर्जी एजुकेशन सोसाइटी, उसी तरह से ये रिक्रूटमेंट आती है। तो ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आपके लिए आई हुई है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, न्यूज़ वाले सेक्शन में आपको जाना है और यहाँ से आपको जानकारी मिल जाएगी। फिर से मैं बता दूं, न्यूज़ वाले सेक्शन में बहुत सारे रिक्रूटमेंट की जानकारी मिलेगी। जो सबसे वेरी फर्स्ट है, यानी कि सबसे ऊपर में है, वो वाली वैकेंसी के लिए आपको क्लिक करना है। पीडीएफ आप खुद से डाउनलोड कर सकते हो या फिर आप हमारे टेलीग्राम चैनल से आसानी से इसे डाउनलोड कर पाओगे। लिंक जैसा मैंने पहले बताया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। मैं एक एक करके सारे पोस्ट की जानकारी आपको दे दूं। देखिए जो पोस्ट आई हुई है वो पहली पोस्ट है असिस्टेंट मास्टर की इंग्लिश में, असिस्टेंट मास्टर हिस्ट्री में, संस्कृत में। ये तीन पोस्ट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। सैलरी आप यहाँ से देख सकते हो, पैंसठ हज़ार के आसपास आपकी सैलरी बन जाएगी, जो कि बहुत ही क्वाइट हैंडसम है। आगे देख लीजिए कुछ और जो रिक्रूटमेंट या एज की क्राइटेरिया है वो देख लो। तीस से अधिक नहीं होनी चाहिए, लेकिन ओबीसी, एससी, एसटी कैटेगरी या फिर पीडब्ल्यूडी के लिए जो छूट सरकार के द्वारा दी गई है, यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा, वो आप ले सकते हो। यहाँ पे कश्मीर या फिर अरुणाचल प्रदेश के लिए जो है डेट को पंद्रह दिनों तक आगे बढ़ा दिया जाता है यहाँ पे। तो इन चीज़ों का खास ख्याल रखिएगा। क्लोजिंग डेट है जिस दिन से एडवर्टीजमेंट आई है उसके अंदर अंदर बयालीस दिनों के अंतर्गत आपको जो है अप्लाई कर देना होता है। अब देखिए एप्लीकेशन फॉर्म मैं आपको दिखा दूं, ये देखो ये एप्लीकेशन फॉर्म है। ये पीडीएफ आपको मैं टेलीग्राम चैनल पे अवेलेबल करा दूंगा। दो तीन बार इसलिए बोल दिया हूं ताकि आपको कोई भी डाउट ना रहे। याद रखिएगा, ये देखो पचास रुपये का डिमांड ड्राफ्ट बनेगा S C S T category वाले के लिए, और जो जनरल कैटेगरी हैं या ओबीसी हैं उनके लिए जो है सौ रुपये का आपको डिमांड ड्राफ्ट बनाना है। किसके फेवर में? तो प्रिंसिपल RASHTRIYA MILITARY SCHOOL Chail HP, यानी कि हिमाचल प्रदेश के नाम से, पेबल एट में Chail HP one seven three two one seven पे आपको अप्लाई कर देना है। अप्लीकेशन जो है आपको यहीं पे भेजना है, यानी कि एड्रेस जो है आपका ये रहेगा principal R M S C Chail HP, और यहाँ पे जो इन्होंने एड्रेस दे रखा है वो तो आपको पता ही चल चुका है। बाय the way कोई अगर आपका डाउट रहता हो तो नीचे कमेंट करके आप जो है जानकारी ले सकते हो। अब देखिए कुछ जानकारियाँ जो है वो मैं आपको बता दूँ। पहले दिन जो है रिटन टेस्ट लिया जाएगा, इसके बाद सेकेंड डे में आपका इंटरव्यू और जो टीचिंग टीचिंग प्रैक्टिसेस है, यानी कि जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट हैं उन्हीं का डेमो या फिर डेमोस्ट्रेशन जैसा आप समझो वो लिया जाएगा यहाँ पे आपसे। तो कुल मिलाकर बात यह है कि ये काफ़ी अच्छी जो है आपके लिए अपॉर्चुनिटी है। कहाँ से? RASHTRIYA MILITARY SCHOOL चैल एचपी से आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। देखिए मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस से ये रिक्रूटमेंट है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हिमाचल प्रदेश से। वीडियो आपने यहाँ तक देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों रिश्तेदारों तक शेयर करें। ऑफिशियल वेबसाइट के बारे में अगर किन्हीं को जानकारी चाहिए होगी तो वो मुझे जो है नीचे कमेंट करके पूछ लीजिए, मैं उनको ऑफिशियल वेबसाइट की एड्रेस दे दूंगा। Thank you so much.